हेलो एवरीवन तो आज हम बनाने वाले हैं Christmas special plum cake, जो हम बहुत ही आसानी से बनाएँगे और बहुत ही टेस्टी बनता है। और इसके बिना तो क्रिसमस का मज़ा ही अधूरा है। तो देखिए और कितना सॉफ्ट बनता है ये। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक बाउल लेना है। बाउल में हम लेंगे हाफ़ कप ऑरेंज जूस। आप जो मार्केट से मिलता है ना, उसे भी ले सकते हैं। अब इसमें कुछ मैं ये सिंपल किशमिश, ब्लैक किशमिश और ये कुछ टूटी फ्रूटी ऐड कर देंगे। अब हमको इनको क्या करना है कि इनको इसमें सोक करके रखना है आधे घंटे या एक घंटे, जितना भी टाइम आपके पास हो उसके अकॉर्डिंग आपको इसमें जूस में इनको डालकर छोड़ देना है। अगर आप इनमें और कुछ भी ड्राई फ्रूट्स डालना चाहते हैं तो वो भी ऐड कर सकते हैं। अब हम इनको ढककर आधे से घंटे आधे घंटे रख देते हैं। फिर मैंने एक कढ़ाई रखी है, गैस का फ्लेम बिल्कुल स्लो करना है और इसमें हम डालेंगे हाफ कप चीनी। चीनी को अच्छे तरीके से फैला देना है और ध्यान रखिएगा कि गैस का फ्लेम हमारा धीमा होना चाहिए और चीनी हमारे ऑटोमेटिक ही मेल्ट होगी थोड़ी थोड़ी करके। हम इसका कैरामल बना रहे हैं। अब देखिए हमारी चीनी जैसे कि मेल्ट की पोजीशन पर आ रही है। गैस का फ्लेम आप बिल्कुल धीमा रखिएगा क्योंकि अगर तेज किया तो इससे हमारी चीनी जल जाएगी। तो धीमी आंच पर ही हमें ये सब काम करना है। आराम से इसको चलाते चलाते हुए हमें चीनी को पूरे तरीके से मेल्ट करना है। अब देखिए हमारी चीनी मेल्ट होने लगी है। हम अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। स्पैचुला की हेल्प से कंटिन्यू इसको मिक्स करते रहेंगे। अब देखिए हमारी चीनी हो गई है मेल्ट। अब हम इसमें ऐड करेंगे हाफ कप पानी। हाफ कप पानी आपको लेना है। गैस का फ्लेम आप थोड़ी देर के लिए ऑफ कर दीजिए और थोड़ा सा पानी डालिए। ये जो चटके पड़ेंगे तो थोड़ी दूरी से डालिएगा। तो देखिए अब हम इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे और जो बचा हुआ पानी रहेगा वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे। अब हम गैस को ऑन कर लेंगे और अच्छे से मिक्स होने तक इसको कंटिन्यू हम चलाते रहेंगे जब तक ये अच्छे से मिक्स नहीं हो जाएगा। एक मिनट से दो मिनट में ये बहुत अच्छे से मिक्स हो जाएगा और धीमी आंच में ही आपको ये सब काम करना है। अब देखिए हमारा कैरामल सॉस रेडी हो गया है, कंप्लीट हो गया है। अब हम अपना बैटर रेडी करते हैं इसके बाद। तो अब हमें लेना है एक कप maida. maida मैंने छान के ली हुई है। पहले सबसे पहले हम एक बाउल लेंगे। बाउल में हम वन फोर कप ऑयल लेंगे और फिर वन कप फोर हमें दूध लेना है। दूध हम टेम्परेचर जो नॉर्मल टेम्परेचर है वही लेंगे। फिर देखिए इनको मिक्स करना है तो इस तरीके की क्वांटिटी हो जाएगी। ये जो एक कप maida है मैंने ये छान कर ली हुई है, इसको मैंने ऐड कर दिया है और तीन चम्मच आपको डालना है दूध पाउडर। इससे केक का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। इसके बाद आपको डालना है हाफ टी स्पून सोडा और one T S P baking powder. फिर इसके बाद जो है दालचीनी, जायफल और लौंग, इनको सबको मैंने मिक्स कर लिया है, पीस लिया है। वन फोर टी एस पी मैंने इनको ऐड कर लिया है। अगर आप चाहें तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं अगर आपको पसंद है तो। अब हमने जो कैरमल सॉस बनाया था उसको हम इसमें अप्लाई कर देंगे और जो हमने ड्राई फ्रूट्स हमने गला कर रखे थे उनको भी हम इसमें अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे।
अब इन्हें हमको अच्छे से मिक्स करना है। अब मैंने कुछ ड्राई फ्रूट्स अलग से रखे हुए हैं। अब मैंने इसमें काजू, बादाम और भी जो ड्राई फ्रूट्स थे वो मैंने ऐड कर दिए हैं। आपकी मर्ज़ी से आपको जो भी ड्राई फ्रूट्स पसंद हो आप उसमें ऐड कर सकते हैं। अब कंटिन्यू हम इसको मिक्स करते रहेंगे, तब तक मिक्स करना है, ये अच्छे से मिक्स हो जाए तब तक ही मिक्स करना है। फिर मैंने कुछ आठ दस बूंदें वेनिला एसेंस की डाल दी हैं। ये ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहें तो डालें, अदरवाइज़ कोई ज़रूरी नहीं है, पर डालिएगा, अच्छा लगेगा फ्लेवर। और फिर अब हमने ये वन पाउंड का केक टिन लिया हुआ है, इसमें नीचे बटर पेपर लगा दिया था और इसके ऊपर हमारा बैटर अप्लाई कर दिया है। कुछ टूटी फ्रूटी वगैरह, कुछ ड्राई फ्रूट्स मैंने ऊपर से डाल दिए हैं, ऊपर से हम इनको कवर अप कर लेंगे। और हाँ, इसको मैंने ओटीजी में बेक किया है 180 डिग्री पर। मैंने पहले 20 मिनट्स के लिए रखा था, पर आप 10 मिनट्स के बाद, 10 टू 15 मिनट्स के बाद फिर से इसमें से एक कोट आप ड्राई फ्रूट्स का अप्लाई करिएगा, तो ये ऊपर से ऐसे सोबर दिखेंगे, ऊपर उभर कर आएँगे, वरना हमारे ड्राई फ्रूट्स क्या होता है नीचे चले जाते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा केक बहुत अच्छे से बेक हो गया है। इसको पकने के लिए 30 से 35 मिनट लगे हैं। अब साइड से मैंने अच्छे से रफ करके इसको निकाल लिया है और देखिए हमारा Plum cake रेडी है, जो बहुत ही सॉफ्ट बना है और बहुत ही टेस्टी लगता है। तो फ्रेंड्स ज़रूर ट्राई करिएगा क्रिसमस पर ये Plum cake. और वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, फॉलो करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और ये केक ज़रूर बनाकर देखिएगा। Thank you for watching my dear friends. Take care, bye bye.